नमस्कार दोस्तों, मैं mohan verma. दोस्तों आज हम लोग रेल का पार्ट 2 देखेंगे। दोस्तों 4 बजे लाइव होती है और 4 बजे आज नेट नहीं है, जिस कारण लाइव नहीं हो पा रहा है, तो मैं वीडियो को रिकॉर्ड करके मैं अपलोड कर दे रहा हूं। देखिए यहाँ पर पहला प्रश्न आप देख रहे होंगे पार्ट 2 का। एक ट्रेन जिसकी रफ्तार 72 किलोमीटर प्रति घंटा है, ये रफ्तार, रफ्तार मतलब आपका यहाँ पर चाल दिया हुआ है, चाल कितनी है, 72 किलोमीटर प्रति घंटा है, जो 200 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को 22 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की लंबाई मीटर में क्या है। मैं आप लोगों को क्या बताया हूं कि आप लोग सबसे पहले यहाँ पर चाल, समय और दूरी को लिख लिया करेंगे। यहाँ पर चाल आपका दिया हुआ है 72 किलोमीटर प्रति घंटा, 72 किलोमीटर प्रति घंटा। समय दिया हुआ है 22 सेकेंड, 22 सेकेंड, 22 सेकेंड आपका समय दिया हुआ है। दूरी देखिए दोस्तों, जब भी एक ही प्रश्न में ट्रेन भी रहे और प्लेटफॉर्म रहे तो दोनों को आप जोड़ कर कर लिखेंगे। यहाँ पर प्लेटफॉर्म की लंबाई 200 मीटर है और ट्रेन की लंबाई हमको निकालना है, तो ट्रेन की लंबाई मान लेते हैं x है, तो इन दोनों को जोड़ेंगे, ये आपका दूरी कहलाएगा। दूरी आपका यहाँ पर हो जाएगा 200 प्लस एक्स मीटर। क्लियर हुआ? ये यहाँ पर मैंने एक्स क्यों लगाया? जब भी आपका प्लेटफॉर्म और रेलगाड़ी के प्रश्न आवे और प्लेटफॉर्म की लंबाई दिया हुआ रहे या प्लेटफॉर्म की लंबाई निकालनी हो, तो ऐसी स्थिति में आप रेलगाड़ी और प्लेटफॉर्म इन दोनों को जोड़ेंगे और यह आपका दूरी बनेगा। यह आपका क्या बनेगा? दूरी बनेगा। यहाँ पर हमने चाल, समय और दूरी निकाल लिया। यहाँ पर x, दूरी में x लगा हुआ है, मतलब हम दूरी का फार्मूला लगाएंगे और इसे बना देंगे। देखिए यहाँ पर दूरी आपका हो जाएगा, दूरी बराबर क्या होता है फार्मूला, चाल गुने समय, चाल गुने समय।
दूरी कितनी है? 200 प्लस एक्स। चाल कितनी है? बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। और समय कितना है? 22 सेकेंड। दोस्तों अब हमको बताइए कि यह किलोमीटर प्रति घंटा में है और यह सेकंड में है तो गुना होगा क्या? नहीं गुना होगा। आपको इसे भी मीटर प्रति सेकंड में बदलना पड़ेगा। तो मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको पाँच बटे अठारह से गुना करते हैं। अठारह पच अठारह चौक बहत्तर, ये कट गया। अब यहाँ पर ये 200 प्लस एक्स बराबर इन तीनों को गुना करेंगे तो आपका हो जा रहा है 440। अब एक्स को अकेले रखिए, 440 यहाँ प्लस है, इधर जाएगा तो माइनस होगा, बराबर हो गया 240। ये एक्स निकला। एक्स क्या है? आपका रेलगाड़ी की लंबाई है, यानी आपका रेलगाड़ी की लंबाई निकल गया 240 मीटर। कितना निकला? 240 मीटर। यहाँ ध्यान क्या देना है दोस्तों कि जब भी दूरी लिखेंगे तो प्लेटफॉर्म की दूरी और रेलगाड़ी की लंबाई दोनों को जोड़ के लिखा जाता है, जब प्लेटफॉर्म की लंबाई दिया हुआ हो तो। अब चलिए इस प्रश्न में यहाँ पर क्या दिया हुआ है, कहता है 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलकर एक रेलगाड़ी एक सिग्नल और 250 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को क्रमशः 12 सेकंड और 27 सेकंड में पार कर लेती है। रेलगाड़ी की लंबाई क्या है? यहाँ पर भी आपका प्लेटफॉर्म दिया हुआ है, प्लेटफॉर्म की लंबाई दी हुई है 250 मीटर और रेलगाड़ी की लंबाई निकालनी है, रेलगाड़ी की लंबाई आपका नहीं है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सिग्नल है, इसको समझिए, यहाँ पर ये सिग्नल है, सिग्नल वाला पोल है और यहाँ पर प्लेटफॉर्म है, ये आपका प्लेटफॉर्म है। इस प्लेटफॉर्म की लंबाई 250 मीटर है। यहाँ पर एक ट्रेन को, एक ट्रेन को, एक ट्रेन को इस सिग्नल को पार करने में 12 सेकंड, 12 सेकंड का समय लगता है। लेकिन इस प्लेटफॉर्म को, इस प्लेटफॉर्म को पार करने में आपका 27 सेकंड का समय लगता है, 27 सेकंड का समय लगता है। एक चीज हमको बताएं दोस्तों कि यहाँ पर जो चाल है 60 किलोमीटर यहाँ पर भी है, 60 किलोमीटर प्रति आवर यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी 60 किलोमीटर प्रति घंटा यहाँ पर भी है। दोनों जगह आपका जो चाल है वह बराबर है। दोनों जगह चाल क्या है? बराबर है। दोनों जगह चाल बराबर है तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि सिग्नल को पार करते समय चाल, पार करते समय चाल बराबर प्लेटफॉर्म को पार करते समय चाल, ये दोनों चाल हो गया। अब सिग्नल, ये चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। तो सिग्नल को पार करने में 12 सेकंड लगाया। अब यहां पर दूरी क्या होगा, ध्यान रखेंगे दोस्तों, किसी पॉल को पार कर रहा हो या किसी व्यक्ति को पार कर रहा हो या कोई सिग्नल को पार कर रहा हो, यहां पर आपका दूरी जो रेलगाड़ी की लंबाई होगा वह मापा जाएगा। रेलगाड़ी की लंबाई, इसकी दूरी नगण्य मानते हैं, केवल रेलगाड़ी की लंबाई। तो माना कि रेलगाड़ी की लंबाई x है तो यहाँ पर x होगा। और यहाँ पर देखिए प्लेटफॉर्म को, जब प्लेटफॉर्म को क्रॉस करेगा तो यहाँ पर जो दूरी आएगा, इसके पहले वाले प्रश्न में बताया था कि प्लेटफॉर्म जब भी आ जाए तो दूरी में प्लेटफॉर्म की दूरी लंबाई प्लस रेल की लंबाई, दोनों की लंबाई को साथ में लिखेंगे। प्लेटफॉर्म की लंबाई 250 मीटर है और रेल की लंबाई x मान लेते हैं, और इसको पास करने में 27 सेकंड का समय लगता है। अब इसी को हल कर देंगे, आपका x का मान निकल जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इसे हल करने के लिए क्रॉस गुना करेंगे। यहाँ पर आपका 27x बराबर, यहाँ पर देखिए जब आप इसको क्रॉस ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, गुना करते हैं, तो यहाँ पर x और 27 को गुना करेंगे 27x हो गया। इन दोनों को गुना करेंगे 3000 हो गया, और फिर यहाँ पर 12 से गुना करेंगे 12x हो गया। अब क्या होगा दोस्तों, इन दोनों को एक तरफ ले आएंगे तो 27 और इधर आएगा तो ये माइनस में हो जाएगा। तो 27 में 12 घटा दीजिए, यहाँ पर आपका 15x बचा और 3000। ये देखिए 15 दूना तीस, दो सौ आया, यानी x बराबर 200 मीटर आपका आंसर आया। यानी रेलगाड़ी की लंबाई आपकी 200 मीटर है, रेलगाड़ी की लंबाई 200 मीटर है, ये आपका आंसर होगा। क्लियर है? यहां पर देखिए एक रेलगाड़ी एक सिग्नल पोल को 11 सेकंड में, एक यह सिग्नल पोल है, इस सिग्नल पोल को 11 सेकंड में पास करती है, पार कर जाती है।
तथा 260 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म, एक प्लेटफॉर्म है ये, इस प्लेटफॉर्म की लंबाई आपका 260 मीटर है और इसको पार करने में आपका 24 सेकंड का समय लगता है। इसके पहले वाले जस्ट प्रश्न के जैसा है। तो रेलगाड़ी की लंबाई, हम यहाँ पर रेलगाड़ी की लंबाई x metre मान लेते हैं, रेलगाड़ी की लंबाई x metre मान लेते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, इसकी जो चाल होगी, यहाँ पर जो चाल होगा वही चाल यहाँ पर भी होगा, यानी दोनों जगहों पर चाल बराबर होगा, दोनों जगहों पर चाल बराबर होगा। तो यहाँ पर चाल निकालने के लिए दूरी बटा समय करते हैं। यहाँ पर दूरी आपका मैंने बताया हूँ कि पोल, सिग्नल, आपका आदमी, ये सभी चीज़ों में केवल रेल की दूरी को, रेल की लंबाई को दूरी के रूप में लिखते हैं। तो रेल की लंबाई x है तो यहाँ पर आप x लिख देंगे, x लिख दिया। इसको पार करने में 11 सेकंड, 11 यहाँ पर लिख देंगे। यहाँ पर जो दूरी लिखते हैं, प्लेटफॉर्म रहता है तो प्लेटफॉर्म की लंबाई और रेलगाड़ी की लंबाई दोनों को जोड़कर लिखते हैं। तो यहाँ पर 260 प्लेटफॉर्म है और x metre रेलगाड़ी है, दोनों को जोड़ के लिख दिया। और इसको 24 सेकंड, समय इसका 24 सेकंड है, क्योंकि चाल का फॉर्मूला यही होता है ना, दूरी बटा समय। तो दोनों जगह देखिए आपका ये दूरी हुआ, ये समय हुआ, ये दूरी हुआ, ये समय हुआ। अब यहाँ पर इसको क्रॉस गुना करिए, गुना करेंगे कितना होगा, चौबीस एक्स, और ये दोनों को गुना करेंगे कितना हो जाएगा, अट्ठाईस साठ, प्लस ये हो जाएगा आपका ग्यारह एक्स। अब देखिए इसको हम इधर ले आएंगे तो यहाँ पर चौबीस एक्स, यहाँ पर प्लस है तो इधर आ जाएगा ग्यारह माइनस में, और ये बच जाएगा अट्ठाईस सौ साठ। इसको घटाएंगे तो यहाँ पर तेरह एक्स हो जाएगा और ये अट्ठाईस सौ साठ हो गया। अब इसको एक्स का मान निकाल देंगे तो अट्ठाईस सौ साठ बटे तेरह, इसको कैंसिल कर दीजिए, इसको आप कैंसिल करेंगे 220 आएगा, 220 मीटर आएगा। अब ऑप्शन में चलिए, ऑप्शन में कहीं भी 220 मीटर नहीं है तो यहाँ पर आपको इनमें से कोई नहीं देना होगा, इनमें से कोई नहीं। क्लियर हो गया।
दोस्तों, यदि वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को फटाफट लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के ग्रुपों में, अपने ग्रुपों में शेयर करेंगे और यदि मेरा चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें। आगे चलते हैं दोस्तों, देखते हैं आगे कैसे और बनता है। एक रेलगाड़ी अपनी दिशा में क्रमशः दो किलोमीटर प्रति घंटा तथा चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहे दो व्यक्तियों को क्रमशः नौ सेकंड तथा दस सेकंड में पार कर जाती है। इस रेलगाड़ी की लंबाई क्या है? यहाँ पर ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ पर ध्यान देना है कि एक किलोमीटर प्रति घंटा में यहाँ पर जो आपका समय दिया हुआ है प्रति घंटा है और किलोमीटर में, यानी आपका चाल किलोमीटर प्रति घंटा में है, लेकिन आपका ऑप्शन जो है यह मीटर में है। यह किसमें है? मीटर में है। तो आपको किलोमीटर प्रति घंटा को आपको मीटर प्रति सेकंड में सबसे पहले बदलना होगा। इसको बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पाँच बटे अठारह से गुना करते हैं। अब यहाँ पर हम लोग इस तरह के प्रश्नों को एक बहुत ही शॉर्ट ट्रिक से बना सकते हैं। वह ट्रिक आपका होगा, जो आपका समय है वो दोनों समय को आप गुना कर देंगे, दोनों समय को गुना कर देंगे और दोनों समय को गुना कर देंगे और जो दोनों समय है उसे आप घटा देंगे, दोनों समय को घटा देंगे। दोनों ऊपर में गुना करेंगे दोनों समय को और नीचे दोनों समय को घटाएंगे, दोनों समय को घटाएंगे। इसको घटा दिया मैंने और यहाँ पर गुना करके दोनों का जो चाल है उसको घटा करके लिखेंगे। चाल चार माइनस दो है, लेकिन ये किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो इसको हम यदि पाँच बटे अठारह से गुना कर देंगे तो आपका मीटर प्रति सेकंड में आ गया है। अब इसी को हल कर दीजिए, आपका आंसर आ गया। ये नब्बे बटा एक हो गया, यहाँ दो हो गया, गुने पाँच बटे अट्ठारह हो गया, अट्ठारह पचे नब्बे गुना करेंगे आप पाँच पचे पच्चीस और पच्चीस दूना पचास मीटर आपका हो गया। आगे का प्रश्न देखिए दोस्तों, यहाँ पर ध्यान रखना है ये मैंने क्यों गुना किया है, इसको मैंने गुना किया है किलोमीटर प्रति सेकंड मीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए ये गुना किया गया है। यह जो पाँच बटे अठारह है किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए गुना किया जाता है।
दोस्तों, कोई भी चीज़ की आप तैयारी कर रहे हो, चाहे आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, रेलवे का, क्लर्क का या एसएससी का, किसी भी चीज़ का, वहाँ पर आप देखेंगे वही लोग सक्सेस हो पाता है जो सिलेबस के अनुसार पढ़ता है, यानी वही पढ़ता है जो परीक्षा में काम आता है। पढ़ने के लिए तो हजारों बुक आपका मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन सभी आपके सिलेबस के अनुसार नहीं होते हैं। तो क्या होता है, लोग पढ़ते पढ़ते थक जाता है और उसका सिलेबस के अंदर का चीज़ जो सिलेबस में चाहिए वह पूरा नहीं हो पाता है। क्या पढ़ें, क्या पढ़ें, यह एक बहुत बड़ी समस्या होता है दोस्तों। क्या पढ़ें, यह एक बहुत बड़ी समस्या है जो लोग तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं दोस्तों CTET का और JTET दोनों का सिलेबस के अनुसार नोट्स दे रहा हूँ, यानी मैं वही दे रहा हूँ जो आपको पढ़ना है, जो आपको पढ़ना है वही मैं आपको पढ़ने के लिए दे रहा हूँ। दूसरा चीज, यहाँ पर जो मेरा नोट्स होगा यह पूरा पूरा ट्रिक्स वाला होगा। जहां पर भी ट्रिक्स यूज होने लायक है वहां पर मैं ट्रिक्स भी दिया हूं और बेसिक तो रहेगा ही रहेगा। तो दोनों मैं देता हूं ताकि जिन बच्चों को ट्रिक्स अच्छा लगता है वह ट्रिक्स से पढ़ जाते हैं, जिन बच्चों को बेसिक अच्छा लगता है वह बेसिक से पढ़ते हैं। तो यहाँ पर दो दो फायदा आपको हो रहा है, नोट्स, ट्रिकी वाला नोट्स और बेसिक वाला नोट्स। दोस्तों, प्रैक्टिस सेट, बार बार प्रैक्टिस करना किसी भी ज्ञान को अस्थाई बना देता है, किसी भी ज्ञान को अस्थाई बना देता है। तो मैं यहाँ पर आपको प्रैक्टिस सेट दूंगा, ये आपका 30 प्रैक्टिस सेट होगा। तो प्रैक्टिस सेट से आपकी आकलन भी होगा और ज्ञान अस्थाई भी होगा। साथ ही साथ आपको प्रतिदिन लाइव क्लासेज भी मिलेंगे, प्रतिदिन लाइव क्लासेज भी मिलेंगे। तो दोस्तों, CTET, JTET इन दोनों का फी मात्र 515 रुपये है, मात्र 515 रुपये है। यदि आप स्टेट बिहार का जो अभी स्टेट निकला है, जो आपका नवंबर में एग्जाम है, नवंबर शायद 7 नवंबर को है, 7 नवंबर 2019 का जिसका एग्जाम है, उसकी आप तैयारी कर रहे हैं।
तो यहाँ पर आपको उसी तरह का बेहतरीन नोट्स, आपके सिलेबस के अनुसार का नोट्स मात्र पाँच सौ नब्बे रुपये में मिलेगा। कितना रुपए में? पाँच सौ नब्बे रुपये में मिलेगा आपको। तो दोस्तों, आप यदि इच्छुक होंगे तो इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। ये मेरा ऑफिस का नंबर है, इस पर आप मैसेज करेंगे, पेमेंट कैसे करेंगे, किस तरह से आपके पास नोट्स जाएगा, ये सभी चीज़ें आपको पता चल जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, जरूर ध्यान रखेंगे क्या पढ़ना है, यह समस्या आपका मैं सॉल्व करूंगा। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए, एक रेलगाड़ी 18 सेकंड में पटरी के बगल में खड़े एक विद्युत खंभे को पार करती है। ये आपका एक विद्युत खंभा है, इस खंभे को पार करने में 18 सेकंड का समय लगता है एक रेलगाड़ी को। आगे चलिए, कहते हैं 280 मीटर लंबा सुरंग, एक सुरंग है, एक सुरंग है, इस सुरंग को पार करने में रेलगाड़ी को 25 सेकंड लगता है, 25 सेकंड, 25 सेकंड लगता है। और यह सुरंग की लंबाई है 280 मीटर, ये सुरंग की लंबाई है 280 मीटर। अब दोस्तों यहाँ पर आपको रेलगाड़ी की लंबाई निकालना है। मान लीजिए रेलगाड़ी की लंबाई x है, x metre है। यहाँ पर ध्यान देना है दोस्तों, अभी जैसे पहले बनाया कि ये जो चाल होगा खंभे को पार करते समय, वही चाल आपका सुरंग को भी पार करते समय चाल होगा, दोनों चाल बराबर होगा। तो चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर दूरी बटा समय होता है, दूरी बटा समय होता है। यहां पर दूरी जब खंभा को पार करता है, आदमी को पार करता है, यानी छोटे चीजों को जिसका दूरी नगण्य मान सकते हैं, तो यहाँ पर रेलगाड़ी की लंबाई को दूरी के स्थान पर लिखते हैं। तो रेलगाड़ी की लंबाई x माना है तो यहाँ पर x लिखेंगे और यह समय 18 नीचे हो जाएगा। यहाँ पर जब दूरी लिखते हैं तो प्लेटफॉर्म या सुरंग जो भी रहता है उसके साथ में रेलगाड़ी की लंबाई को जोड़कर लिखते हैं, यह आपका क्या होता है, दूरी होता है। और ये 25 से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि 25 आपका समय है, यहाँ समय लिखाता है ना, नीचे समय ऊपर में दूरी। ये आपका क्या हुआ, दूरी हुआ, ये आपका क्या हुआ, समय हुआ, ये आपका क्या हुआ, दूरी, ये आपका क्या हुआ, समय। अब इसको क्रॉस गुना करिए और हल करिए। इसको क्रॉस गुना करेंगे पच्चीस एक्स बराबर यहाँ पर ये दोनों को गुना करेंगे आपका पचास चालीस होगा और ये हो जाएगा अट्ठारह एक्स। अब इसको इधर ले आइए दोस्तों, पच्चीस एक्स ये इधर आएगा अट्ठारह एक्स बराबर पचास चालीस। यहाँ पर इसको घटाएंगे कितना बच जाएगा, सात एक्स बराबर पचास चालीस। एक्स को अकेले रखिए, पचास चालीस को सात से भागा दे दीजिए, कितना आ जाएगा दोस्तों, सात सौ बीस। ये एक्स मतलब था रेलगाड़ी की लंबाई, रेलगाड़ी की लंबाई, और रेलगाड़ी की लंबाई आपका सात सौ बीस मीटर निकला। तो ये आपका आंसर है दोस्तों। दोस्तों आगे हम लोग इसका पार्ट थ्री जो बचे हुए टाइप के प्रश्न हैं ये कल लेकर के आएंगे। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर करेंगे, शेयर जरूर करना, शेयर करने के लिए नहीं भूलेंगे, अपने अपने दोस्तों को शेयर करेंगे। साथ ही साथ यदि मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।